Once again welcome back to my YouTube channel. तो आज लेकर आया हूँ Type 2 का वीडियो। यहाँ पे देख सकते हैं Type 2 में दो सी देकर पूछ रहा है, तो ये क्वेश्चन आपको सिखाने वाला हूँ। इससे पहले वाले वीडियो में जाना हम लोग Type 1 का क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे वो भी आसान से तरीके में। अगर ये वीडियो नहीं देखा तो जाकर आप लोग देख ले, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो आज सीखने वाले हैं इस प्रकार का क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे। हमारे जैसा आपको पूरे यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिलने वाला, तो वीडियो अंत तक देखे, समझ जाएंगे सारा कंसेप्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो, यहाँ पे दो सी दिया हुआ है, C zero C N, C zero C two, C zero C N multiply करके आया हुआ है ना। तो ये Type 2 का क्वेश्चन है। इस टाइप का क्वेश्चन के लिए आपको कुछ कंसेप्ट समझना होगा। ये जो आपको कंडीशन दिया हुआ है, ठीक है, तो इस कंडीशन को आपको समझना होगा। तो चलिए आपको पहले वो कंडीशन समझा देता हूँ। तो कंडीशन क्या है, आपके क्वेश्चन में हमेशा ये दिया होता है वन प्लस एक्स की power n is equal to C zero plus C one x plus C two x square plus dot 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 C n x n, ठीक है। तो ये कंडीशन आपको एग्जाम में हमेशा दिया होता है। तो इसको हम ना उल्टा करके भी लिख सकते हैं। लाइक आपको एक ये याद रखना होगा, ये कंडीशन आपको दिया होता है एग्जाम में, दिखा देता हूँ। यही क्वेश्चन मैंने यहाँ पे कंडीशन जो है यही लिखा मैंने, ये दिया होता है एग्जाम में। तो इसको उल्टा लिखेंगे तो किस तरह से लिख सकते हैं, वन प्लस एक्स की power n is equal to, इधर से लिखेंगे तो आएगा C n x n plus C n minus one, घटते चला जाएगा x n minus one plus डर डर इस तरह से घटते चला जाएगा। इसको उल्टा लिख रहा हूँ, सी टू एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं plus C one x plus C zero लिख सकते हैं ना, उल्टा लिख सकते हैं, यहाँ पे सी जीरो लिख देता हूँ, ठीक है। तो इसको इक्वेशन 2 मान लेते हैं। मैंने क्या किया, इसको उल्टा जस्ट उल्टा लिखा, इसको उल्टा लिखा, इधर से लिख दिया, ठीक है। और एक क्या करेंगे इसी क्वेश्चन को, ठीक है। अब तीसरा में क्या याद रखना होगा, एक नंबर में ये कंडीशन दिया होता है, आपको ये याद रखना है, इसको एक उल्टा होता है। एक इसको क्या करेंगे, इंटरचेंज करके लिखेंगे, वन प्लस एक्स जो है एक्स प्लस वन करके लिख देंगे इस तरह से, एक्स प्लस वन की पावर एन, ठीक है। एक्स प्लस वन की पावर एन लिखेंगे तो हम लोग का क्या आएगा, सी जीरो एक्स आएगा, ठीक है, एक्स की पावर एन आएगी, ये सी जीरो एक्स की पावर एन आएगी, प्लस ये याद रखना है आपको सी वन एक्स की पावर एन माइनस वन आएगी, ठीक है। सी जीरो बढ़ते चला जाएगा, C two x n minus two होएगा, एक्स की पावर घटते चली जाएगी। कहाँ तक घटते चली जाएगी आपको बता दो, ये हमारा चला जाएगा सी एन तक, ठीक है। C zero C one C two है, ये कहाँ तक चली जाएगी, सी एन तक, ये याद रखना है। ये तीन इक्वेशन है। तो आपको क्या समझना होगा, क्वेश्चन में अगर सी जीरो सी एन दिया हुआ है तो ये दो सी जीरो दिया हुआ है, सी एन दिया हुआ है तो ये दोनों लेकर बनाएंगे, ठीक है। सी जीरो सी जीरो दिया हुआ है तो ये लेकर वन टू वन थ्री लेकर बनाएंगे, C zero C zero, C zero C one दिया हुआ है फिर भी वन थ्री लेकर बनाएंगे, सी जीरो सी टू दिया हुआ है फिर भी वन थ्री लेकर बनाएंगे, ठीक है। अर्थात सी जीरो सी एन के टर्म में आ रहा है यहाँ पे क्वेश्चन जो है, सी जीरो सी एन है तो वन टू इक्वेशन लेकर बनाएंगे। सी जीरो सी टू है तो सी जीरो ये है, सी टू यहाँ पे है तो वन थ्री लेकर करेंगे। सी जीरो सी वन में भी सी जीरो सी वन में भी वन थ्री लेकर करेंगे, सी जीरो सी वन में भी वन थ्री लेकर करेंगे, सी जीरो स्क्वायर के भी वन थ्री लेकर करेंगे। बस ये तीनों इक्वेशन लेकर करने, ये दोनों इक्वेशन कब लेंगे, जब हमको सी जीरो सी वन की जरूरत पड़ेगी, अदरवाइज हम लोग ये लेंगे और ये लेंगे, ठीक है। तो चलिए आपको एक क्वेश्चन लेकर दिखा देता हूँ क्या करना है। तो सबसे पहले मैं जी नंबर का क्वेश्चन ले लेता हूँ, C zero C N plus C one C N minus one plus dot dot इतना प्रूफ करना है, वो ले लेता हूँ। तो यहाँ पे इक्वेशन जो है सी जीरो सी एन के टर्म में है, तो सी जीरो सी एन तो बोले तो इक्वेशन वन टू लेना है, तो यही दोनों लिख दूंगा मैं यहाँ पे कंडीशन में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सॉल्यूशन लिखता हूँ पहले, solution is equal to proof भी दिया हुआ है, पहले प्रूफ भी यहाँ पे लिख देना हूँ क्या प्रूफ करना है हमको। Is equal to two N का factorial divide by N factorial, N factorial हम लोगों को प्रूफ करना है, ठीक है। तो ये प्रूफ करते वक्त हम लोग क्या किया, मैंने सॉल्यूशन लिखा पहले, सॉल्यूशन लिख के लेफ्ट हैंड साइड में जो है वो लिख लूँगा। Left hand side, left hand side में है C zero C N plus C one C N minus one plus डर डर plus C N C zero है, ठीक है। तो हम लोग का कंडीशन एग्जाम में दिया होता है, तो कंडीशन वही इक्वेशन वन थ्री जो है वो लिख लेना था। वन में ये कंडीशन है तो हम लोग को ये, ये इक्वेशन ले लेना है और ये इक्वेशन लेना है, सी जीरो सी एन ये दोनों लेना है। तो ये पहले ये लिख लूँगा, उसके बाद ये लिख लूँगा, ठीक है। यहाँ पे तो यहाँ पे लिखूंगा नाउ वन प्लस एक्स की पावर एन इक्वल टू क्या होता है, C zero plus C one X plus C two X square plus C three X cube plus dot dot कहाँ तक जाएगा, सी एन तक, सी एन एक्स एन तक, ठीक है। ये लिखा मैंने, हमेशा यही करना होता है। अगर आपको फर्स्ट इक्वेशन तो ये लिखना ही है, ठीक है, यही लिखा मैंने, ठीक है, हमेशा वही लिखे। इक्वेशन वन इसको लेट कर देता हूं मैं इस तरह से, इक्वेशन वन। इक्वेशन टू में क्या करूंगा, सी जीरो सी एन मांगा हुआ है तो इसको उल्टा से लिख दूंगा, वन प्लस एक्स की पावर एन जो है उल्टा लिखूंगा तो क्या आ जाएगा, सी एन एक्स एन, उसके बाद घटते चला जाएगा C N minus one X N minus one plus इसी तरह से घटते चला जाएगा plus C three X cube plus C two X square plus C one X plus C zero, इसको, इसको इक्वेशन मैं टू मान देता हूँ, ठीक है। ये उल्टा क्यों लिखा, क्योंकि सी जीरो सी एन मांगा था इसलिए मैंने उल्टा लिखा। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाइंग Multiplying equation one and two we get, अब देखिए इसको इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, इसको इसको पहले मल्टीप्लाई करेंगे तो वन प्लस एक्स की पावर एन प्लस एन बोले तो टू एन आ जाएगी, एन यहाँ पे टू एन होता तो थ्री एन आती, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन प्लस एक्स की पावर ये दोनों पावर जुड़ जाएगा इज इक्वल टू, अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है C zero C n x n हो जाएगी, प्लस इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो C one x multiply C n minus one x n minus one हो जाएगा, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा, इसी तरह से हम लोग करते चले जाएंगे डर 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 पूरा तक, ठीक है। इतना करने के बाद अब देखिए इसमें C zero C n x n है plus C one C n minus one इस तरह से लिख देंगे, क्योंकि क्वेश्चन में भी वही मांगा था ना। यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन में सी जीरो सी एन है, C one C n minus one है, एक्स की पावर वन है, ये वन है ना, प्लस एन माइनस वन है, प्लस डर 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 चला जाएगा इस तरह से। इसको सॉल्व करना है बस। अब ये वन ये वन कैंसिल हो जाएगी तो क्या बाकी हो गया, C zero C n x n C one C n minus one x n, इस तरह से चला जा रहा है। अब इसमें x की पावर n कॉमन ले लेंगे हम लोग, इज इक्वल टू एक्स की पावर n आ रहा है तो कॉमन ले लिए तो क्या बाकी हो गया, C zero C n C one C n minus one plus डर डर चला जाएगा इस तरह से, ठीक है। अब आपको याद रखना है, क्या याद रखना है, coefficient of, coefficient of one plus x की पावर टू एन, ये जो है ना इसका कोफिशिएंट ये होता है, ये एक्स, एक्स की वैल्यू एक्स का पावर जो होगा वो छोड़ के सभी होता है, तो कोफिशिएंट ये होता है, हमेशा याद रखना है, C zero C n plus C one C n minus one plus डर डर डर, ये हमारा कोफिशिएंट हो गया किसका, इसका, ये लेना नहीं होता है। अब जब इसको निकालेंगे, अब एक्स के पावर एन है तो इसका भी कोफिशिएंट निकाल देंगे, द कोफिशिएंट ऑफ एक्स के पावर एन है इसलिए एक्स का पावर एन लिखा है, एक्स का पावर एन प्लस वन होता तो एक्स का पावर एन प्लस वन लिखता, टू एक्स का पावर एन होता तो यहाँ पे टू एक्स का पावर एन लिखते। In the expansion, in the expansion of one plus x का power two n is equal to, याद रखना है हमेशा फॉर्मूला क्या होता है, सी एन आर होता है फॉर्मूला।
ठीक है, सी का सी एन के प्लेस पे ये रखना है, इसका पावर कितना है two n, two n, r के प्लेस पे ये पावर रखना है, एक्स का पावर एन है तो एन रख दूंगा, एन प्लस वन होता तो एन प्लस वन रखता। अब इसको सॉल्व कर देना है, कैसे सॉल्व करेंगे, एन फैक्टोरियल फार्मूला तो हमको मालूम है ना, ये फार्मूला होता है n factorial n minus r factorial r factorial, ये फार्मूला होता है, आपको मालूम होगा। तो वही कर दूंगा two n factorial divide by two n minus n factorial n factorial, n factorial divide by, इसको एन मानेंगे इसको आर मानेंगे, तो two n factorial divide by n minus r factorial r factorial formula होता है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो two n factorial n factorial n factorial हमारा ये हो गया, ठीक है। अब इसको इसको इक्वल लिख सकते हैं, ठीक है, इसको इसको इक्वल दिखा सकते हैं हम लोग। तो यहाँ पे आपको इसको ये जो है इक्वेशन इसको फोर मान लूँगा, अगर इसको इसको इक्वेशन फोर मानूंगा, ठीक है, इसका इक्वेशन फोर मानूंगा तो वन प्लस एक्स की पावर टू एन की वैल्यू कितना आया, इतना आया ना, is equal to ये है, तो वही प्रूफ लिख दूंगा, hence hence one plus x का पावर टू एन का वैल्यू कितना है two n factorial divide by n factorial n factorial is equal to ये है C zero C n plus C one C n minus one plus dot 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 dot, ये आ रहा है हमारा प्रूव्ड हो गया। अगर आपको समझ में आ गया हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दूसरा भी क्वेश्चन लेकर दिखाता हूँ। एक ये क्वेश्चन आपको मैंने करके दिखाया, थोड़ा कंफ्यूजन हो तो क्वेश्चन नंबर एच भी देख लेना, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एच करके यहाँ पे दिखा देता हूँ सबसे पहले। तो ये मैंने एच नंबर का क्वेश्चन ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पे पहले क्या चाहिए है, C zero C two, C zero C N के केस में ये दोनों इक्वेशन लेकर करना है, बाकी केस में वन थ्री लेकर करना है, ठीक है। तो पहले ये सार दूंगा, ये लिख दूंगा, ठीक है, ये लिख लूंगा, उसके बाद ये लिख लूंगा, इक्वेशन वन मानूंगा इसको, इक्वेशन टू मान लूंगा। सबसे पहले वही प्रोसेस करना है। तो चलिए यहाँ पे लिख देता हूँ सॉल्यूशन, सॉल्यूशन, उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड में जो है वो लिख लूंगा। सो लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, ये लेफ्ट हैंड साइड में है is equal to ये प्रूव करना है। तो लेफ्ट हैंड साइड में है C zero C two C one C three C two C four, ये dot plus C n minus two C n है। अब हम लोग now one plus x की पावर एन की वैल्यू फर्स्ट वाला इक्वेशन क्या था, C zero C one x C two x square C three x cube dot dot plus C n x की पावर एन, यही है ना, ये लिखा मैंने। उसके बाद ये लिखना है, ठीक है। सी जीरो सी एन के केस में ये दोनों लिखना है, बाकी सभी केस में ये दोनों लिखना है। तो ये लिखूंगा अब ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, आ, ये इक्वेशन वन हो गया हमारा, इक्वेशन टू भी लिख दूंगा, वन प्लस एक्स की पावर एन, यहाँ पे एक्स उल्टा लिखना था, एक्स प्लस वन लिखना था, एक्स यहाँ पे ये लिखना था, यहाँ पे देख सकते हैं एक्स प्लस वन लिखना था, तो यहाँ पे लिख देता हूँ एक्स प्लस वन का power n is equal to, ये सभी लिख दूंगा, ठीक है, ये लिख दूंगा सभी, तो वही लिख देता हूँ C zero x n plus C one x n minus one plus C two x n minus two plus कहाँ तक चला जाएगा ये, सी एन तक चला जाएगा दो। इक्वेशन सपोज कर लूँगा। अब मल्टीप्लाई करूँगा equation one and two, multiplying equation one and two, इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा। अब मल्टीप्लाई करते वक्त हम लोग को ध्यान में क्या रखना है कि मांगा क्या है, यहाँ पे सी जीरो सी टू मांगा हुआ है, तो यहाँ पे सी जीरो ये है, सी टू ये है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई करूंगा तो वन प्लस एक्स की पावर एन, एन पावर है तो टू एन आ जाएगी, ठीक है। वन प्लस एक्स है, वन प्लस एक्स ये भी है, एक्स प्लस वन बोले या वन प्लस एक्स बोले बात वही है, इन दोनों का पावर ऐड हो जाता है, एन प्लस वन करेंगे तो टू एन आ जाएगी, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना आएगा, हमेशा याद रखना है। Is equal to, यहाँ पे मांगा क्या है, C zero C two, C zero यहाँ पे है, सी टू यहाँ पे है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, C zero C two x n minus two plus, अब क्या मांगा हुआ है, C one C three, C one कहाँ पे है, यहाँ पे है, सी थ्री कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, C three x n minus three होगा ना, ठीक है, तो वही लिख दूंगा C one x multiply C three C three x n minus three होगा यहाँ पे, क्योंकि इसी तरह से जाएगा ना, C zero C one C two C three x n n minus one n minus two n minus three होगा। उसके बाद यहाँ पे क्या मांगा हुआ है, C two C four, C two यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, सी टू एक्स स्क्वायर है, सी टू एक्स स्क्वायर इसको मल्टीप्लाई कर चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, सी फोर से, तो सी टू एक्स स्क्वायर हो गया, यहाँ पे हो गया C four, C one C two C three C one C two C four हो गया यहाँ पे, C zero C one C two, ठीक है, यहाँ पे सी फोर हो गया, n n minus one n minus two n minus three n minus four हो गया यहाँ पे, ठीक है, प्लस डर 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 इस तरह से चला जाएगा। इस तरह से जाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, अब सी जीरो सी टू एक प्लेस पे रख सकते हैं, x n minus two plus C one C three एक प्लेस पे रख सकते हैं, एक्स का पावर वन है प्लस एन माइनस टू है, एन माइनस थ्री है यहाँ पे, plus C two C four एक प्लेस पे रख सकते हैं, X two plus n minus four है प्लस डॉट इस तरह से कर सकते हैं, C two C four x two plus n minus four इस तरह से लिख सकते हैं। अब यहाँ पे हिसाब किताब करना है, C zero C two x का power n minus two plus C one C three x का पावर वन में से माइनस टू गया तो एन माइनस टू ही हो जाएगा, plus C two C four x का पावर एन माइनस टू हो जाएगा। यहाँ पे भी प्लस माइनस करेंगे तो घटाएंगे तो प्लस डॉट इस तरह से चला जाएगा। इसमें कॉमन क्या है, तो कॉमन हमारा x की पावर एन माइनस टू है, तो बाकी हो गया C zero C two C one C three C two C four इस तरह से चला जा रहा है। ठीक है, तो वही कॉफिशिएंट निकालना है, अभी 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 आपको बताया था उस वक्त। तो क्या निकालना है यहाँ पे, कॉफिशिएंट ऑफ इसका निकालना है। तो इसका कॉफिशिएंट क्या हो जाएगा, coefficient of one plus x का पावर टू एन है, is equal to coefficient में ये लेना नहीं होता है, ये लेना होता है, C zero C two plus C one C three plus C two C four plus डर डर चला जाएगा। ठीक है, अब इसका जो है coefficient of x n minus two in the expansion निकालना है इसके। नाउ क्या करूंगा, the coefficient of the coefficient of x का पावर एन माइनस टू, यहाँ पे एन होता तो एन, एन माइनस टू है तो n minus two, in the expansion of in the expansion of क्या है, वन प्लस एक्स है, वन प्लस एक्स का पावर टू एन है, इसका फॉर्मूला होता है सी एन आर। ठीक है, सी का सी हो गया, एन के प्लेस पे टू एन रखेंगे, आर के प्लेस पे एन माइनस टू रखेंगे। अब इसको सॉल्व कर देना है। एन फैक्टोरियल बोले तो two n factorial divide by n minus r बोले तो two n minus n minus two factorial n minus r into r factorial बोले तो एन माइनस टू फैक्टोरियल। इसको सॉल्व करना है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, two n factorial divide by two n minus n बोले तो एन माइनस माइनस प्लस हो गया, plus two factorial n minus two factorial. Proof हो गया कि नहीं, ये देखिए यहाँ पे सेम सेम आया होगा, इतना ही प्रूफ करना था, वो आ चुका है। अब बस लैंग्वेज में लिख देना है कि प्रूफ कैसे हुआ। अब coefficient of one plus x का power two n is equal to ये है, इसका भी कॉफिशिएंट इसका इतना आया हुआ है, देयरफॉर हेंस क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, C zero C two plus C one C three plus C two C four plus डर डर है, तो इसका वैल्यू कितना आ रहा है, two n factorial divide by n plus two factorial n minus two factorial. अगर इसको इक्वेशन हम लोग इसको इक्वेशन हम लोग ए मानेंगे, ठीक है, और इसको मानेंगे बी मान लेंगे इक्वेशन, ठीक है। Putting the value of B in A, यहाँ पे लिख दूंगा putting the value of B in A, तो हमारा क्या हो जाएगा, प्रूव्ड हो जाएगा, ठीक है। इतना ही कर लेंगे तो हम लोग को फुल मार्क्स मिल जाएगा। I hope आप लोगों को इतना समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर दें। और ये जो क्वेश्चन है ये आप लोग भी कर सकते हैं, सेम टू सेम यही प्रोसेस करना है, बस आपको कोई इसमें दिक्कत आएगी तो आप लोग बताना, आपको नेक्स्ट वीडियो में इसका बना कर रख दूंगा, आई जे के नेक्स्ट वीडियो में रख दूंगा। तो अभी के लिए इतना ही, चलता हूँ, बाय बाय।